हेलो फ्रेंड, आज के इस video में rrb ntpc cbt-1 cut off के बारे में बात करने वाले हैं कि Ntpc का कट ऑफ लेवल वाइज आएगा, पोस्ट वाइज या सभी का कट ऑफ एक रहने वाले हैं। किस कैंडिडेट को कितने cbt-2 देने पड़ेंगे, साथ ही जानेंगे कि 12th पोस्ट वाले का कट ऑफ हाई जाएगा या ग्रेजुएट पोस्ट वाले का, सारी बातें जानेंगे इस video में। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। पहले जानते हैं 12th वालों के लिए कौन-कौन से पोस्ट हैं। 12th वालों के लिए junior clerk cum typist, account clerk cum typist, junior time keeper, trains clerk, commercial cum ticket clerk. 12th वालों के लिए टोटल 5 प्रकार के पोस्ट हैं। अब देखते हैं ग्रेजुएट वालों के लिए कौन-कौन से पोस्ट हैं। ग्रेजुएट वालों के लिए traffic assistant, goods guard, senior commercial cum ticket clerk, senior clerk cum typist, junior accountant assistant cum typist, senior time keeper, commercial apprentice, station master. Graduate वालों के लिए टोटल 8 प्रकार के पोस्ट हैं एवं 12th वालों के लिए टोटल 5 प्रकार के पोस्ट हैं। अगर कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ आपका लेवल वाइज रहने वाला है। जिस प्रकार से आप देख सकते हैं कि junior clerk cum typist, account clerk cum typist, junior time keeper, trains clerk, इन चारों पोस्टों के लिए कट ऑफ एक रहने वाले हैं क्योंकि ये सभी पोस्ट लेवल 2 के तहत आते हैं। वहीं आपके कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क के कट ऑफ अलग रहेंगे, ये सभी पोस्ट लेवल 3 के तहत आते हैं, यानी कि आपके 12th के कट ऑफ अलग जाने वाले हैं। 12th पोस्ट के लिए कट ऑफ अलग जाने वाले हैं क्योंकि ये पांचों पोस्ट आपके 12th लेवल के हैं। वहीं बात करें ट्रैफिक असिस्टेंट, इनके कट ऑफ अलग रहने वाले हैं क्योंकि ये पोस्ट लेवल 4 के तहत आते हैं। वहीं goods guard, senior commercial cum ticket clerk, senior clerk cum typist, junior account assistant cum typist, senior time keeper, ये सभी पोस्टों के लिए कट ऑफ एक रहने वाले हैं क्योंकि ये लेवल 5 के तहत आते हैं। वहीं कॉमर्शियल अप्रेंटिस एवं स्टेशन मास्टर के कट ऑफ एक रहने वाले हैं क्योंकि ये सभी पोस्ट लेवल 6 के तहत आते हैं, यानी कि आपके लेवल 2 के तहत आने वाले सभी पोस्टों के कट ऑफ एक रहने वाले हैं। लेवल 3 की बात करें तो इनमें आने वाले सभी पोस्टों के कट ऑफ एक रहने वाले हैं। इसी प्रकार लेवल 4, लेवल 5 एवं लेवल 6 के तहत आने वाले सभी पोस्टों के कट ऑफ एक रहने वाले हैं। अगर कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ आपका लेवल वाइज आएगा। 12th पोस्ट के कट ऑफ अलग रहेंगे एवं ग्रेजुएट पोस्ट के कट ऑफ अलग रहेंगे क्योंकि 12th पोस्ट आपके लेवल 2 एवं लेवल 3 के तहत आते हैं, इनके कट ऑफ अलग रहेंगे एवं ग्रेजुएट लेवल के कट ऑफ अलग रहेंगे क्योंकि इनके पोस्ट आपके लेवल 4, 5, 6 में आते हैं।
इससे ये कंफर्म होता है कि ट्वेल्थ वालों का मैक्सिमम दो सी बी टी टू होने वाले हैं एवं ग्रेजुएट वालों का मैक्सिमम पाँच सी बी टी टू होने वाले हैं। अगर ट्वेल्थ वाले दो एवं तीन लेवल के कट ऑफ को पार करते हैं तो उनके दो सी बी टी टू होंगे एवं ग्रेजुएट वाले अगर सभी लेवल के कट ऑफ को पार कर जाते हैं तो उनके पाँच सी बी टी टू होंगे। तो ग्रेजुएट वाले जितने लेवल के कट ऑफ को पार करेंगे उनके उतने सी बी टी टू होंगे और ट्वेल्थ वालों का मैक्सिमम दो सी बी टी टू ही होने वाला है। अगर कट ऑफ की बात करें तो किन के कट ऑफ हाई जाने वाले हैं, तो ट्वेल्थ पोस्ट वाले के कट ऑफ हाई जाने वाले हैं एवं ग्रेजुएट पोस्ट वाले के कट ऑफ लो जाने वाले हैं, क्योंकि ट्वेल्थ वाले सिर्फ अपने पोस्टों के लिए एलिजिबल हैं, लेकिन ग्रेजुएट वाले सभी पोस्टों के लिए एलिजिबल हैं। अगर एग्जाम्पल से समझाएं तो आप सभी को पता है कि Ntpc में टोटल 1.25 करोड़ फॉर्म फिलअप हुए हैं। अगर मान लें 70 लाख फॉर्म ग्रेजुएट वालों के हैं एवं 55 लाख फॉर्म ट्वेल्थ वालों के हैं, तो ये 55 लाख कैंडिडेट सिर्फ लेवल टू एवं लेवल थ्री पोस्टों के लिए एलिजिबल हैं, लेकिन ये 70 लाख कैंडिडेट सभी पोस्टों के लिए एलिजिबल हैं। यानी कि सभी कैंडिडेट आपके लेवल टू एवं लेवल थ्री पोस्टों के लिए एलिजिबल हैं, इसलिए ट्वेल्थ वालों के कट ऑफ हाई रहने वाले हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी को सारी बातें अच्छे से समझ आ चुकी होगी। तो आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।